जब मंजिल करीब हो तो मेनत जबरदस्त करना जीत निशित है तुमारी बस तुम अपनी पढ़ाई में वैस्त रहना हेलो फ्रेंड मैं निशा परजापत आपका गुरुकुल दाम में स्वागत है आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए पाइप एंड सिस्टेंट का एक और नया कॉंजेप्ट हाँ फ्रेंड्स आज उसको सीखते हैं और इसमें आपको कोई डाउट नहीं आएगा अगर आता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो तो चलो सीखते हैं एक नल किसी टंकी को पाँच गंटों में भर सकता है ठीक है और दूसरा नल इसे चार गंटों में खाली कर सकता है तो यदि टंकी पूरी बरी हो तो दोनो नल एक साथ खोल दिये जाए तो टंकी कितने गंटे में खाली हो जाएगी मलब इसने टंकी को पूरा बरावा बताया है और अपने को खाली करके बताना भी कितने टाइम में खाली होगी चलो करते हैं खाली अब देखो आप एक को तो माल लो A दो नल है ना एक नल को आप A माल लो और दूसरे को आप माल लो B ठीक है? यह नल है वो आपको पांच गंटे में भर सकता है ठीक है पांच गंटे में इसको बरवाओ और दूसरा नल है वो चार गंटे में खाली करा है यह टंकी को भी खाली करेगा तो देखो इसके लिए आप प्लस माइनस का सिंबल यह उस कर सकते हो plus minus का symbol q plus तो आपका show करेगा टंकी को बरने का और minus का करेगा आपको टंकी को खाली करने का अब देखो जैसे इसमेン यह plus का हो गया यह minus का हो गया ठीक है इसे आपको ध्यान में रह जाएगा और कोई बड़ी बात नहीं इसमें plus minus करो या मत करो और जब आप 20 में 4 का डिवाइड करोगे तो आपका आएगा 5 अब देखो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि आपके पास जो टंग की है वो 20 लीटर की है और जो आपका A है वो 1 गंटे के अंदर 4 लीटर पानी बरेगा और आपका जो B है वो 1 गंटे के अंदर 5 लीटर पानी कम करेगा अब वो भरी 4 रहा है तो कम 5 करेगा इसका मतलब एक एक्स्ट्रा ही करेगा तो टंग की पूरी भरी भी एक खाली करवानी है अपन को अगर बरवाने का बोलता तो आप इस क्यूशन में क्या करते जब भरवाने का बोलता तो पोसिबल है नहीं है वही यह तो 4 लीटर पानी उसमें ढाल रहा है और B है वो एक गंटे में 5 लीटर पानी खाली कर रहा है इसका मतलब एक लीटर तो एक्स्ट्रा खाली कर रहा है वो एक लीटर कहां से लाओगे आप तो टंकी बढ़ने का तो सवाल ही नहीं परदा होता तो वो आपका क्यूशन हो जाएगा वो भरी नहीं सकती कभी खाली करवाने का बोला तो खाली तो हो जाएगी खाली तो करी रहा है तो इसमें भी प्लस माइनस का अगर यूज करो तो यह प्लस और यह माइनस और जब इन दोनों को 4-5 करोगे तो माइनस का 1 माइनस का 1 आपका show कर रहा है कि आपका 1 लिटर पानी एक्स्ट्रा में निकलेगा तो अब 20 में 1 का divide कर दो तो आपका आजाएगा 20 गंटे तो आपका correct answer हो जाएगा option number C तो friends आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को like कीजिए और हाँ चैनल को subscribe करना मत बोलना और मिलते हैं अपन next वीडियो में तब तक लिए जुड़े रहें GD campus पे वीडियो को जल्दी जल्दी like कर दीजिए देख रहे हो आप लोग वीडियो को like नहीं करते हो यार like कर दिया करो ठीक है comments भी कर दिया करो मिलते हैं next वीडियो में